तो दोस्तों, Bihar Board ने सभी बोर्ड से पहले ही अपने इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया और अब मैट्रिक वाले छात्र छात्राओं का प्रश्न उठ रहा है कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग यही समझने वाले हैं कि मैट्रिक का रिजल्ट कब तक आएगा। तो देखिए, जब Bihar Board ने इंटर का रिजल्ट जारी किया तो उसी समय Bihar Board के अध्यक्ष ने बताया कि मैट्रिक का रिजल्ट भी जल्द जारी कर दिया जाएगा और इकतीस मार्च से पहले जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ आप लोग पढ़ भी रहे होंगे कि मैट्रिक का रिजल्ट इकतीस मार्च के पहले आएगा। और इसमें आगे ये भी बताया गया कि बोर्ड अध्यक्ष ने ये साफ कह दिया है कि रिजल्ट इकतीस मार्च के पहले जारी कर दिया जाएगा। आगे उन्होंने बताया कि कापियों का मूल्यांकन पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है और तैयारी अंतिम चरण में है। मतलब कि आपका जो कापियों का मूल्यांकन था वो एकदम कम्प्लीटली पूरा हो चुका है और इसी माह के अंदर यानी कि इकतीस मार्च के पहले ही आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो देखिए, तैयारी अंतिम चरण में है, कापियों का मूल्यांकन समाप्त हो चुका है और यहाँ पर आप लोग स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि मैट्रिक का रिजल्ट इकतीस मार्च के पहले आएगा। किसी भी हाल में इस मार्च के अंदर ही यानी कि इसी महीने के अंदर ही आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ पर देखिए, जो मैट्रिक की परीक्षाएं चौदह फरवरी से बाईस फरवरी तक चली थी, उनका रिजल्ट सोलह गुना अधिक तेजी के साथ तैयार किया जा रहा है। और Bihar Board समिति ये दावा कर रही है कि इस महीने के लास्ट तक ही यानी इकतीस मार्च से पहले ही जितनी जल्दी हो सकता है रिजल्ट आप लोग का जारी कर दिया जाएगा। और इकतीस मार्च के पहले ही आप लोग का रिजल्ट किसी भी हाल में, हर हाल में आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि Bihar Board के अध्यक्ष ने ये घोषणा कर दी है कि बच्चों का रिजल्ट जल्दी से जल्दी जारी किया जाए। और देखिए, इकतीस मार्च एकदम लास्ट डेट है, इसी डेट के अंदर ही आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इकतीस मार्च के बाद एक दिन भी बाद आप लोग का नहीं जाने वाला है, हर हाल में आप लोग का रिजल्ट इसी के अंदर आने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा आप लोग का रिजल्ट कब आने वाला है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।